Hello friends, welcome to my channel vbafun। और जैसा कि मैंने इसका फुल वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है विथ कोड एक्सप्लेनेशन के साथ, लेकिन उसमें बहुत सारी चीजें छूट गया था मुझे एक्सप्लेन करना, जैसे कि इसका यूज कैसे करेंगे, कहाँ कहाँ पे इसकी सेटिंग करनी है। तो इसके बारे में ये वीडियो मैंने एक छोटा सा वीडियो बनाया है कि ये बेसिकली काम क्या करेगा और क्यों करना चाहिए। इसके लिए मैंने ये बनाया है कि excel में आप क्या करते हो, किसी भी एम्प्लॉय का, आपके अगर ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी में अगर एम्प्लॉय है तो उसका एक अटेंडेंस रजिस्टर आप बनाते हो। तो क्या होता है उसमें, जिस दिन आया है उस दिन आप पी लगाते हो, जिस दिन एब्सेंट है तो ए लगाते हो, हाफ डे है तो फिर उसका एक अलग साइन देते हो। तो इसका यूज कैसे करना है, यहाँ पे आपको ये सब भरने की जरूरत नहीं है। जस्ट आपको करना क्या है कि यहाँ पे जस्ट आप किसी भी मंथ को सिलेक्ट करेंगे और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका जो अटेंडेंस रजिस्टर है वो तैयार हो जाएगा। अब सपोज दैट मान लो कि मुझे इसमें से किसी को छुट्टी लीव देना है। मान लीजिए कि यश राज सिंह है, यश राज का मई में कोई लीव नहीं है, मैं चाहता हूं कि इसका लीव आ जाए। तो हम यहाँ क्या करेंगे, लीव का सेक्शन है, यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे मैंने एक सीट बना रखा है लीव का। तो यहाँ पे जाना है और यश राज सिंह का, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे हम कर देंगे यश राज सिंह, और जिस किस मंथ का हमने बना रहे हैं, मई का बना रहे हैं, तो यहाँ पे हम डाल देंगे कि जैसे मान लीजिए कि ग्यारह पांच दो हजार बाईस को ये फुल लीव लिए है, राइट। अब यहाँ पे देखिए ग्यारह पांच हमारा ये है, तो यहाँ पे रेड आ जाना चाहिए। जैसे ही आप दोबारा इस पे डबल क्लिक करके इंटर करेंगे तो ये देखिए यश राज का जो है यहाँ पे लीव आ गया। अगर इसी में ये अगर हाफ डे लेता है तो क्या करना है हमको, यहाँ पे इसको हाफ डे कर देना है। और यहाँ पर जाकर जैसे ही आप डबल क्लिक करेंगे, यानी दोबारा से रिफ्रेश करेंगे, तो ये आप देखिए यहाँ पे हाफ डे आ गया है। और ये यहाँ पे काउंट भी करेगा कि हाफ डे कितना लिया है, फुल डे कितना लिया और टोटल लीव इसका कितना है। उसके बाद इसमें एक चीज और है। अब सपोज दैट मान लीजिए कि हम यहाँ पे आपको, अगर आपके पास अगर कोई नया एम्प्लॉय आता है तो आपको करना क्या है, आपको एम्प्लॉय डाटाबेस में जाना है और यहाँ पे एक नया नाम जोड़ देना है, राइट। और नया नाम जोड़ के यहाँ पे जैसे देखेंगे आप यहाँ पे कि मैंने सभी लोगों का नया नाम जोड़ रखा है और इनका ज्वाइनिंग डेट डाल दिया है। ज्वाइनिंग डेट आपको क्यों डालना जरूरी है कि जैसे मान लीजिए कि राजू सिंह है, राजू सिंह कब ज्वाइन किया है, यहाँ पे आप देखेंगे राजू सिंह सितंबर में ज्वाइन किया है। अगर आप attendance sheet देखेंगे मई का तो इसमें राजू सिंह आपको दिखाई नहीं देगा। क्यों नहीं दिखाई देगा? क्योंकि जो ज्वाइन ही सितंबर में किया है उसका मई में attendance sheet तो बन ही नहीं सकता है। लेकिन जैसे ही आप यहाँ पे सितंबर करेंगे तो आप देखिएगा यहाँ पे राजू सिंह आ गया है, राइट।
यहाँ पे राजू सिंह आ गया और यहाँ पे इसका attendance sheet भी लगा हुआ है। लेकिन इसी में आप चाहते हैं कि राजू सिंह का ग्यारह करके और यहाँ पर आप नाम सेलेक्ट कर लीजिए राजू सिंह, और इनको कितने तारीख को लीव देना है। मान लीजिए कि इनको देना है बारह नौ दो हजार बाईस को, और इन्होंने हाफ डे लीव लिया है, तो हम यहाँ पे हाफ डे कर देंगे, राइट। अब केवल आपको करना क्या है, अटेंडेंस रजिस्टर बनाने के लिए आपको इस सेक्शन में लीव का डिटेल डालना है और इस सेक्शन में अगर कोई नया एम्प्लॉय आता है तो उसका डिटेल डालना है। उसके बाद आपको यहाँ कुछ नहीं करना है, जस्ट आप डबल क्लिक करके एंटर कीजिए। यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक राजू सिंह का, आप देखेंगे राजू सिंह का यहाँ पे हाफ डे लीव लग गया है, राइट। अब इसी में मान लीजिए कोई नया एम्प्लॉय आता है, उससे हम ऐड करते हैं, तो मान लीजिए यहाँ पे मिस्टर राजकुमार कर देते हैं और इनका जो भी डेजिग्नेशन है आप डाल दीजिए, और इनका डेट ऑफ ज्वाइनिंग जो है हम डालते हैं एक पांच दो हजार बाईस, राइट। अब हम मंथली में चलते हैं और यहाँ पे मई का निकाल के देखते हैं, या हम एक काम करते हैं मई का नहीं अब अप्रैल का निकालते हैं। तो अप्रैल में देखेंगे राज का नाम यहाँ पे नहीं आया है, राइट। लेकिन जैसे ही आप यहाँ पे अगर मई करते हैं तो देखिए राज यहाँ पे ऐड हो गया, राइट। और अब यहाँ पे देखिए ये क्या है, एक तारीख से ज्वाइन किए हैं इसीलिए ये एक तारीख से इनका अटेंडेंस बन रहा है। लेकिन अगर हम एम्प्लॉय डाटाबेस में जाके अगर मैं यहाँ पे कर दूं कि ये दस पांच से ज्वाइन की है, तो जब हम मंथली attendance sheet दोबारा इसको एक बार रिफ्रेश केवल करेंगे, इस पे डबल क्लिक करके इंटर प्रेस करेंगे तो देखिए इनका अटेंडेंस रजिस्टर कहां से बनना शुरू हुआ, इनका दस तारीख से ही बनना शुरू हुआ। अब मान लीजिए कि इसी मंथ में इन्होंने रिजाइन भी दे दिया मान लो, तो हम एम्प्लॉय डाटाबेस में जाके मान लीजिए कि मैं यहां पे कर देता हूं कि पच्चीस और पांच दो हजार बाईस को ये रिजाइन भी दे दिए। अब इनका कब से कब तक बनना चाहिए अटेंडेंस, दस तारीख से लेके और चौबीस तक बनना चाहिए। तो जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए दस तारीख से स्टार्ट हुआ और पच्चीस सॉरी पच्चीस तारीख तक इनका attendance sheet बना, क्योंकि पच्चीस उनका लास्ट वर्किंग डे था, राइट। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये ऑटोमेटिक इतना ही दिन का attendance sheet बना है। तो इससे बेनिफिट क्या हुआ कि आपको हर बार इसमें जाकर फिट करने की जरूरत नहीं है। अब इसके बाद क्या हो सकता है, अब सोचो आपने रजिस्टर तो बना लिया, हर बार प्रिंट निकाल के रखना है, प्रिंट निकाल के रख लिया, लेकिन कभी मान लो कि छह महीने के बाद आपके मैनेजमेंट ने आपसे पूछा कि मुझे सभी एम्प्लॉय का बारह बारह महीने का या छह छह महीने का अटेंडेंस रजिस्टर एक सीट में बना के दो, तो ये बड़ा ही टफ काम हो जाएगा कि सारे एम्प्लॉय का हर महीने का कॉपी करो, पेस्ट करो। तो उसके लिए हमने एक दूसरा सीट बनाया है। इसमें आपको क्या करना है, मान लीजिए कि आपको बारह महीने का बोला गया है कि बारह महीने का अटेंडेंस रजिस्टर जितने भी एम्प्लॉय है सबका एक एक सीट पे निकाल के लाओ।
तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे पहले तो मंथ निकाल लीजिए कि किस मंथ से आपको Attendance Register चाहिए। तो यहाँ पे मैंने अप्रैल डाल दिया मान लीजिए, और हमें 12 मंथ का चाहिए तो 12 यहाँ पे डाल दिया। अब यहाँ पे जाके हमको जस्ट ये सिलेक्ट करते जाना है। जैसे अजय कुमार हमने सिलेक्ट किया, यहाँ पे जाएँगे और हमने अजय कुमार सिलेक्ट किया। जैसे ही अजय कुमार सिलेक्ट किया तो आप देखिए अजय कुमार का यहाँ पे अटेंडेंस, Attendance Register बन गया। लेकिन अब आपका क्वेश्चन होगा, हमने तो बोला था 12 मंथ का, तो फिर यहाँ पे ये 2 मंथ का ही क्यों आया है? तो इसका रीजन है कि इसके एम्प्लॉय डाटाबेस में जाके आप देखेंगे कि अजय कुमार जो है ये 15/7 को ज्वाइन किए और 15/8 को रिजाइन भी दे दिए हैं। तो इसीलिए इनका क्या है, कुछ 15 दिन बनेगा जून में, सॉरी जुलाई में, और 15 दिन बनेगा अगस्त में। तो इसी कारण से यहाँ पे आप देखेंगे इनका 15 दिन का इधर बना है attendance sheet और 15 दिन का यहाँ बना है। तो इनका आप प्रिंट नहीं निकालेंगे अगर अप्रेजल के लिए निकाल रहे हैं, और अगर रिकॉर्ड के लिए रखना है तो ये पूरा निकाल सकते हैं। और इसी में अगर आपको यशराज सिंह का लेना है तो यशराज सिंह का भी कम निकला। क्यों निकला कम? क्योंकि इन्होंने भी कब रिजाइन दिया, अगस्त में रिजाइन दे दिया। आप देखेंगे ये 19 तारीख इनका लास्ट वर्किंग डे था, राइट। यानी वो कब, यहाँ पे जाके देखेंगे हम, यहाँ पे जाके हम देखेंगे कि यशराज सिंह का 20/8 को इन्होंने रिजाइन दे दिया है, राइट। अब उसके बाद मान लीजिए कि यहाँ पे चल के हम इनका भी प्रिंट निकाल लेंगे और साक्षी सिंह का प्रिंट निकाल। अब इनका क्योंकि ये रिजाइन नहीं दिए हैं, आप यहाँ पे देखेंगे इन्होंने रिजाइन नहीं दिया है, इतने एम्प्लॉय अभी तक रिजाइन नहीं दिए, तो इन लोगों का निकल जाएगा, राइट। अब एक चीज और गौर कीजिएगा, ये राजू सिंह है, ठीक है। अब इसके बाद हम चल के साक्षी सिंह का तो निकल गया पूरे मंथ का, लेकिन अगर हम यहाँ पे राजू सिंह का निकालते हैं तो ये क्या, ये सितंबर से निकलना शुरू हुआ। तो क्यों सितंबर से निकलना शुरू हुआ? सिंपल सी बात है, क्योंकि ये ज्वाइन ही किए हैं सितंबर में और अभी तक है, राइट। लेकिन इसी में मिस्टर राज का अगर हम निकालें तो राज का कितने मंथ का निकलेगा? केवल एक मंथ का निकलेगा, क्योंकि वो रिजाइन दे चुके हैं और ज्वाइन भी उसी मंथ में किए थे और रिजाइन भी इसी मंथ में किए थे। मैंने ये बनाया इसलिए कि ये बहुत ही डिफिकल्ट काम होता है किसी का अटेंडेंस डेली बनाना और फिर उसको प्रिंट निकालना और रखना और फिर सारे को सारे, या आप Excel शीट में ही 10 फाइल बनाते हो, यानी हर मंथ का अलग-अलग फाइल बनाते हो, तो वो बहुत टफ हो जाता है करना। इसमें अब आपको क्या करना है, जस्ट एम्प्लॉय का एक रिकॉर्ड यहाँ पे बनाना है। इसमें आप जितना अलग-अलग बनाना चाहे रिकॉर्ड, इसमें कॉलम बना के उसका जो है और भी डिटेल सारा ऐड कर सकते हैं। और हॉलीडे लीव में क्या करना है, हॉलीडे लीव कौन सा, जो आपके ऑफिस का हॉलीडे लीव है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जब हम मार्च का मान लीजिए कि कर रहे हैं, मार्च 23 का जब हम जनरेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे 4-5 यानी सैटरडे संडे को ऑफ हो रहा है, सैटरडे संडे ऑफ हो रहा है। लेकिन मार्च भी इस हॉलीडे में क्या है कि मान लीजिए कि यहाँ पे आप डाल दीजिए कोई ऐसा, मान लीजिए कि होली हमारा 22 को है, मान लीजिए कि 22 मार्च को है, तो हम यहाँ पे 22 तीन दो हजार तेईस डाल देते हैं और यहाँ पे एक हॉलीडे, जो भी हॉलीडे आपका होगा वो हॉलीडे आप डाल सकते हैं नाम। अब आप मार्च का दोबारा से जनरेट कीजिए तो आप देखेंगे 22 तारीख को भी ये हाईलाइट हो गया और उस दिन अटेंडेंस नहीं बनेगा। तो आपको क्या क्या करना है, तीन चीजें आपको देखनी है केवल। एम्प्लॉय में एम्प्लॉय का डिटेल डालिए, हॉलीडे में आप जितने भी आपके हॉलीडे हैं इस साल के उस साल के, वो पूरा का पूरा आप इसमें एक बार फिक्स कर दीजिए, तो आपको बार बार जाके चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और दूसरा कि जो भी एम्प्लॉय अगर लीव लेता है तो इसका डिटेल यहाँ पे आप डाल दीजिए, राइट। अब एक क्वेश्चन आया था आप लोगों का कि अगर मुझे दो तीन दिन का लीव डालना है एक साथ में तो कैसे डालेंगे, तो उसके लिए हम एक सेपरेट वीडियो फिर से बना देंगे। उसमें क्या करना है कि आप एक स्टार्ट डेट और एंड डेट डालेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे एक एक करके ऐड हो जाएगा। अब आपको इस, इस, इसको मैंने बनाया कैसे है, इसको अगर आपको जानना है तो आप क्या करें कि जो नीचे हमने डिस्क्रिप्शन में उस दोनों वीडियो का लिंक दे दिया है, जहां से आप उसका कोड देख सकते हैं, या फाइल भी डाउनलोड करना होगा तो आप फाइल डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये एप्लीकेशन समझ में आया होगा कि ये काम कैसे करता है एंड, uh, आपके लिए ये यूजफुल होगा। तो चलिए इसी के साथ धन्यवाद। और अगर आपका कोई फीडबैक हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लेना, और साथ में बेल नोटिफिकेशन को इनेबल जरूर कर लेना, जिससे कि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं तो वो आपको मिल जाए। और अभी आप नीचे देख रहे हैं दो वीडियो आपको देख रहा दिख रहा होगा, उस वीडियो पे क्लिक करके आप इसका कोड जो कंप्लीट वीडियो का मैंने बनाया, ये एप्लीकेशन मैंने बनाया कैसे है, ये आप देख सकते हैं। तो चलिए धन्यवाद।